नमस्कार आप देख रही है एपी टीवी भारत और में हूँ आपके साथ रूची पांडे इस कोरोनाकार में उत्तर प्रदेश के लखिमपूर खिरी से हैरान और परिशान कर देने वाली खबर सामने आई है जहां महमदी शेत में मंडी समिती के लोग शोशल डिस्टेंसिंग ऐसी जरूरी चीज़ को भूल गए है क्या है ये प्रपोर्ट जाने के लिए देखिए हमारी एखास खबर लखिमपूर के महमदी शेतर की मंडी में आमदिनों की तरह ही लोग खरीदारी करते नजर आ रही है वहीं दुकानदार भी शोशल डिस्टेंसिंग का ना तो खुद पालन कर रहे हैं और ना ही लोगों को पालन करने के लिए कह रहे हैं अब अगर लोग शोशल डिस्टेंसिंग का ही पालन नहीं करेंगे तो हम इस कोरोना काल में कोरोना को आखिर कैसे हराएंगे यही नहीं इसके चलते संक्रमन का खत्रा भी बढ़ता दिखाई दे रहा है इतना ही नहीं लोग मास्क भी नहीं लगा रहे हैं बिना मास्क के ही बाइक पर दो से तीन लोग घूम रहे हैं ऐसे में यकीनन संक्रमन का खत्रा बढ़ सकता है हम सभी को यह नहीं भूलना चाहिए कि अभी खत्रा टला नहीं है वहीं सबजी मंडी में खुले आम बेधड़क शोशल डिस्टेंसिंग की धजियां मंडी समिती के फुटकर वाले दुकानदार बगैर मास्क लगाई मंडी समिती में काम करते हुए उड़ा रही हैं सरकार की गाइडलाइन्स के मुताबिक सभी ते हरो पर रोक लगा दी गई है लेकिन मंडी समिती पर कोई असर दिखाई नहीं दे रहा है वहाँ पुलिस भी नहीं आती है अगर एक से दो पुलिस कर्मी वहाँ हमेशा मौजूद रहें तो सोशल डिस्टेंसिंग के धजियां नहीं उड़ेंगे कोरोना वाइरस इस समित चरम सीमा पर है वहीं लगातार प्रशासनिक अधिकारी वह जमेदार लोगों के साथ लगातार बैठक कर रहे हैं वह लोगों से अपील भी कर रहे हैं पर इसका असर लोगों पर बिलकुल भी दिखाई नहीं दे रहा है प्रशासनेक अधिकारी के लगातार शांती सबाओं की बैठकों में शोशल डिस्टेंसिंग की अपील के बावजूत भी लोग इधर उदर बिना मास्क लगाए गूमते नजर आ रहे हैं एपी टीवी भारत के लिए लखिम पुर्खिरी से बियोरो संजेरा ठोर की रुपोर्ट और विबड़ी खबरों के लिए जुड़े रहे हमाई साथ देखते हैं एपी टीवी भारत